अब दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे यूटूब चैनल में आ गया हम फिर से एक और नएव वीडियो लगर और यह वीडियो होने वाला है सेशन 21-24 का परिक्षा का स्टेडूल जारी कर दिया गया है जी हां दोस्तों जहां कि 11 तारिक से आपका परिक्षा ह होगा इसके लिए रोटिंग भी जारी कर दिया गया दोस्तों ठीक है तो हम इस वीडियो में कम्प्लीट सेडूल के बारे में आप सब दोस्तों को समझाएंगे इसलिए आप सभी दोस्त वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि आपका कौन है और कितने बैसे है दोस्तों ठीक है सभी जनकारी आपको यहीं एक वीडियो के माधम से मिल जाएगा ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को मैं हूँ इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त आप देख रहे हैं टेक आर्ट यूटूब चैनल यह चनल सिर्फ चैनल दोस्तों गृरूप ठीक है अगर आपका गृरूप यहां पे ध्यान दीचेगा और गृूप में आपका नाम है ठीक है आपके सब्जेक्ट का उनख सब्जेक्ट का संस्क्रेट म्यूजीके इकनॉमिस इलेक्ट्रोनिक्स मैथ हिंदि होसलोजिए ठीक है यह उर्दू दोस्तों ठीक है डी गुरूप में दिया गया जूलोजी इंगलिस मैथली फारसी फिलोस्पी ए आई एच एड़ सी बोटनिस जोग्राफी साइकलोजी दोस्तों ठीक है इस गुरूप में है तो आप अपना मिला लिजे किस गुरूप से हैं आप अब यहां पर सब्जेक्ट में दो पेपर होता है ठीक है पर फॉस्ट और पर सकेंड ठीक है और आपका यह गुरूप में है माल लिजे कि आपका math honor subject है तो आपका फॉस्ट पेपर कब होगा तो आठारा दोस दो हजार बाइस को नौ बैस लेकर बारे बज़े तक फॉस्ट होगा ठीक है फॉस्ट पेपर वहीं बात के जाए अगर आपका कमेश्टी और physics honors है या home science honors है या political science है तो आपका एक्जाम 18 तारीक को ही second sitting में एक्जाम होगा ठीक है अगर हिस्ट्री आपका अनौर्स है तो हिस्ट्री बंगाली उर्दू अगर आप अनौर्स लिए है तो आपका 19 तारीक को फॉस्ट सेटिंग में होगा ठीक है और यहां पर दिखे जूलोजी है इंगली से मैत है बोटनी है जोग्राफिय साइकलोजी है आपका अनौर्स अबजेक्ट तो आपका एक्जाम होगा 19 तारीक को second sitting में ठीक है ऐसे ही अगर स्ट्रेफिजिक्स हम साइंस पॉलिटिकल साइंस है तो आपका एक्जाम होगा 21 तारीक को second sitting में history है उर्दू है आपका सी ग्रूप में है तो आपका सकेंड पर 22 तारीक को होगा ठीक है और डी वाले का 22 तारीक को second sitting में होगा जिसमें है जूलोजी इंग्लिस ठीक है तो इ आपका दुस्तों ठीक है तो अब जान लेते हैं सबसेडरी एंड जैनरल कोर्स का एक्जाम कब में कौन सब्यक्त सबसेडरी मिलिया है उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं दोस्तों ठीक है तो यहां पर दिखेए रहा सबसेडरी को एक्जाम लिया जाएग औरर 14 तारीक सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसा कि यहां पर आपका अनर सब्जेक्ट में दिया है और कोई भी दिक्कत हो रहा तो नीचे कमेंट की जाएगा तो हम आपको करेक्ट कर ही देंगे ठीक है यहाँ वीडियो दोस्तों यहीं पर समाप्त होता है मिलते हैं निव वीडियो लकार तब तक के लिए जाए हैं दे जाए